नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Fantasy Win Prediction में। तो दोस्तों हम कवर करने वाले हैं Bangladesh Premier League T20 का मैच नंबर सेवन, जो कि दोस्तों खेला जाएगा Rangpur Riders versus Sylhet Strikers के बीच। टीम प्लान करेंगे इस वीडियो में फुल स्टेप को दोनों टीमों के एक एक प्लेयर के stats according to batting order से आपको बता दूंगा। इस मैच का टीम कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला हमारा, वो भी आपको इस वीडियो से मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो लाइक करके शुरुआत करना। यदि आपने अब तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको आने वाले मैचेस की वीडियो टाइम पर मिलती रहे। दोस्तों हमारा फाइनल अपडेट आपको मिलेगा, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। आपने जल्दी से आके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करके तुरंत आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों कभी कभार लिंक वर्क ना करे तो आप हमें अपने टेलीग्राम पे सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। जाके अपने टेलीग्राम पे आप सर्च करिए at the rate realfwp, आपको Fantasy Win Prediction का चैनल मिल जाएगा। चौबीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर का चैनल होगा, वही हमारा रियल चैनल है, उसी को आपने ज्वाइन करना। बात करें दोस्तों मैच की, तो मैच अब से कुछ देर बाद दोपहर में एक बजे शुरू होगा और दोस्तों मैच होने वाला है शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम ढाका के अंदर ये मैच खेला जाएगा। यदि बात करें दोस्तों मैं कि पिच की, तो दोस्तों बैलेंस विकेट के हिसाब से अपनी टीम को क्रिएट करेगा। लेकिन दोस्तों एक चीज़ आपने ऑब्जर्व की होगी, खास करके जो आफ्टरनून के मैचेस हो रहे हैं, विकेट थोड़ा सा स्लो देखने को मिल रहा है। शाम वाले मैचेस आपने देखे होंगे हाई स्कोरिंग मैचेस होते हैं, वहाँ पे थोड़ा सा ड्यू भी आ जाता है तो बैटिंग काफ़ी ईजी हो जाता है। लेकिन आफ्टरनून के जो मैचेस हो रहे हैं बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग मुकाबले नहीं हो रहे हैं। एक सौ चालीस पचासी यहाँ पे बन रहा है। स्पिनर और पेसर्स दोनों को यहाँ पे बराबर से हेल्प मिलती है। पेसर्स का बॉल थोड़ा सा फंस के आ रहा है, स्पिनर्स को अच्छा खासा टर्न मिल रहा है, खास करके दोस्तों आफ्टरनून के मैच में। शाम वाला जो गेम होता है ना, वहाँ स्पिनर्स के लिए कुछ भी नहीं है, आपने देखा होगा। शाम में थोड़ा जल्दी ही ड्यू आ जाता है यहाँ पे और स्पिनर्स को बिल्कुल भी टर्न नहीं मिलता है। यदि बात करें दोस्तों हम इस वेन्यू पे तो दो सौ अड़तीस मैचेस हो चुके हैं। एक सौ सात मैच बैटिंग फर्स्ट ने जीते, एक सौ तीस मैच बैटिंग सेकंड ने जीते। अभी तक बांग्ला बांग्लादेश प्रीमियर लीग के अंदर बैटिंग सेकंड का ही दबदबा रहा है। एक सौ पचास का इस ग्राउंड पे एवरेज स्कोर है। स्कोरिंग पैटर्न भी आप देख सकते हो। दो सौ अड़तीस में से सिर्फ एक सौ बारह इनिंग्स, मतलब एक सौ बारह इनिंग्स पे डेढ़ सौ के नीचे स्कोर हुआ है। एक सौ पचास से एक सौ नब्बे के बीच बावन बार, अड़तालीस बार हुआ है। एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच, एक सौ नब्बे के ऊपर सिर्फ छब्बीस में इनिंग्स में ही स्कोर हुआ है। मतलब जाहिर सी बात है बहुत ज़्यादा बड़े स्कोर यहाँ पे देखने को नहीं मिलते। वही आप एक सौ चालीस से एक सौ साठ के रेंज में स्कोर देखेंगे, डेढ़ सौ के आसपास वाला पीछे, खास के आफ्टरनून मैचेस में ना एक सौ चवालीस पैंतालीस इतना ही स्कोर हो रहा है। आप स्कोर कार्ड भी चेक, चेक कर सकते हैं, सीजन का भी और पिछले भी। बहुत कुछ खास पिच में मतलब बैटिंग के लिए उतना कुछ खास दम नहीं है, बहुत ज़्यादा बॉल फंस रहा है। आफ्टरनून वाले आप गेम देखे होंगे तो आपको पता ही होगा। एक इंपॉर्टेंट न्यूज आ रही है रंगपुर राइडर्स से, इनके जो स्टार ऑलराउंडर हैं साकिब अल हसन, वो शुरुआत के कुछ मैचेस नहीं खेलने वाले। अब वो काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, काफ़ी ज़्यादा सिलेक्शन है, सब लोग इनको कैप्टन करके जा रहे हैं, लेकिन नहीं खेलने वाले। उसका कारण क्या है, ये संडे को सिंगापुर जा चुके हैं अपने आँखों का मतलब कुछ चेकअप कराने के लिए। आँखों में कुछ दिक्कत थी, इस वजह से आँखों के चेक चेकअप के लिए सिंगापुर जा चुके हैं और शुरुआत के कम से कम रंगपुर राइडर्स के दो तीन मैच मिस करेंगे। तो नाइन्टी नाइन परसेंट कन्फर्म खबर है।
कुछ सोर्स हैं क्रिकबज वगैरह और भी कुछ मतलब मुझे ऑफिशियली इनके कुछ न्यूज़ न्यूज़ के थ्रू मुझे पता चला है, तो इसलिए मैं आपको सबसे पहले अपडेट दे रहा हूँ। तो बहुत बड़ी खबर है, साकिब अल हसन इस मैच को नहीं खेलने वाले, काफ़ी लोग तो कैप्टन बना रहे हैं, तो उनको रिप्लेस कौन करेगा। इनके स्क्वाड में एक प्लेयर है फजले महमूद, जो कि सेम मतलब सेम टू सेम रिप्लेसमेंट है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, left hand part time bowling करते हैं, लेकिन एक बैटिंग ऑलराउंडर है, बॉलिंग ही बहुत कम करते हैं और ये टॉप ऑर्डर के प्लेयर हैं, तो ये रिप्लेस कर लेंगे साकिब को। लेकिन देखिए वो बॉलिंग में तो उधार है नहीं, अब टीम में एक एक्स्ट्रा बैटर खिलाएगी साकिब की जगह, मतलब टीम का नंबर ऑफ बॉलर कम हो जाएंगे। तो जैसे ही साकिब जाते हैं उनकी जगह टीम एक एक्स्ट्रा बैटर खिला देती है फजले महमूद, तो एक बॉलिंग ऑप्शन टीम का कम हो जाएगा। जब एक बॉलिंग ऑप्शन कम हो जाता है तो उमर जई के अच्छे खासे ओवर डालने का भी इस मैच में चांसेस बन जाते हैं। यदि सेम प्लेइंग इलेवन रहा, सिर्फ साकिब के जगह इन्होंने एक, एक बैटर अपनी टीम में शामिल कर लिया, तो जाहिर सी बात है एक ऑलराउंडर कम हो गया, एक बैटर एक्स्ट्रा टीम में आ गया, तो फिर जो ऑलराउंडर्स की वैल्यू है इस टीम की उसकी बढ़ जाएगी। जैसे उमर जई लास्ट गेम में एक ओवर डाले, ये फिर अच्छा खासा ओवर डाल के जाएंगे। हाँ, यदि उनकी जगह कोई ऑलराउंडर ही आ जाएगा, फजले महमूद नहीं आए तो बात अलग है। तो देखेंगे प्लेइंग इलेवन का इंतजार करिएगा। यदि उमर जई के अच्छे खासे ओवर डालने के चांसेस रहेंगे तो कैप्टनसी के अच्छे ऑप्शन रहेंगे। ब्रेंडन किंग आपको ओपन करते नजर आएंगे यहाँ से रोनी तलुकदार के साथ। किंग की बात करें, भले ही लास्ट गेम में जीरो पे आउट हो गए, लेकिन टी ट्वेंटी के अच्छे प्लेयर हैं, टी ट्वेंटी में अट्ठाईस के एवरेज है, अपनी टीम में आप जरूर लेके जाइए, अच्छे पावर हिटर हैं, वेस्ट इंडीज से आते हैं। इनके साथ ओपन करने रोनी तलुकदार जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, लास्ट गेम में पाँच पे आउट हुए। ओवरऑल देखो तो इनका इक्कीस का बैटिंग एवरेज है, हालांकि विकेट कीपिंग सेक्शन में दिए हैं, लेकिन बतौर बल्लेबाज खेलेंगे, कीपिंग नहीं करेंगे। तो कीपिंग नहीं करेंगे तो फिर उतना अच्छे पिक नहीं रहेंगे, सिर्फ इक्कीस का ही एवरेज है, थोड़ा सा हिट और मिस वाले बल्लेबाज। फजले महमूद खेल सकते हैं साकिब की जगह, और यदि नंबर तीन पे खेलते हैं तो मेरे हिसाब से एक जेल में ट्राई करिएगा, नहीं तो छोड़ दीजिएगा। बाईस का टी ट्वेंटी में एवरेज है, पचास गेम में इनके नाम आठ सौ छियालीस रन है। चौथा बैटिंग ऑर्डर रहेगा नूरुल हसन का, जो कि कैप्टनसी भी करेंगे, कीपिंग भी करेंगे। लास्ट गेम में तेईस रन की, आप ट्राई कर सकते हो कीपिंग सेक्शन से। इक्कीस का टी ट्वेंटी में एवरेज है, एक सौ तिहत्तर गेम के अंदर तेईस सौ के ऊपर रन है। आज मैं तो उमर जई, यदि फजले महमूद ने रिप्लेस किया साकिब को तो उस कंडीशन में उमर जई फिर अच्छा खासा ओवर डाल के जाएंगे, फिर बढ़िया ऑलराउंडर रहेंगे, कैप्टनसी के बढ़िया ऑप्शन रहेंगे। और लास्ट गेम भले ही एक ओवर डाला, लेकिन अब वैल्यू बढ़ जाएगी, आपको तीन से लेकर चार ओवर की बॉलिंग करके देंगे, नंबर चार पे बैटिंग करेंगे, नंबर चार पाँच पे तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी अच्छे ऑप्शन आएंगे। टी ट्वेंटी में इक्कीस का इनका एवरेज है, अड़सठ गेम में छः सौ पचपन रन है, अड़सठ गेम के अंदर पैंसठ विकेट भी निकाले, बढ़िया ऑलराउंडर है और हालिया पहुंच इनका बहुत ही गजब करा है। नीचे देखेंगे शमीम हुसैन जो नीचे आके हिटिंग कर सकते हैं, लेकिन बैटिंग ऑर्डर नीचे है। मेरे हिसाब से आप इनसे अच्छा है नबी को ले लीजिए, जो कि आपको तीन से लेकर चार ओवर की बॉलिंग करके देंगे, साथ में बैटिंग भी नंबर सात के आसपास करेंगे। हो सकता है साकिब नहीं खेल रहे इस मैच को, थोड़ा ऊपर भी बैटिंग करने आ जाए। लास्ट गेम में दस रन किए और एक विकेट निकाला। मेहदी हसन की बात करें, लास्ट गेम में बैटिंग से उनतीस बनाए थे, लेकिन बॉलिंग से कुछ खास नहीं कर पाए, इसलिए थोड़ा सा मतलब एज अ प्लेयर आप ले सकते हो, उनको साकिब नहीं खेल रहे हैं तो फिर शायद हो सकता है थोड़ा ज़्यादा बॉलिंग करके जाएँ। नीचे देखेंगे दोस्तों हसन मुराद, जिन्होंने लास्ट गेम में चार ओवर डाल के दो विकेट निकाले, अच्छे स्पिनर, आप जीएल में ट्राई करिएगा। इस सीरीज से पहले, इस टूर्नामेंट से पहले अठारह गेम के अंदर इनके नाम पंद्रह विकेट थे। हसन महमूद की बात करें, ये बांग्लादेश के लिए भी बीच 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 में खेलते हैं, लास्ट गेम में जरूर विकेट लेते रहे, लेकिन बॉलिंग फर्स्ट में जरूर ट्राई करिएगा, क्योंकि टीम के लिए डेथ में बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे सलमान इरशाद के साथ। सलमान इरशाद पाकिस्तान से आते हैं, ये भी अच्छे पेसर हैं, लास्ट गेम में दो ही ओवर डाले, लेकिन आमतौर पर ठीक ठाक का बॉलिंग करके जाते हैं। इनके बेंच में कुछ प्लेयर्स हैं जिसमें से साकिब नहीं खेलने वाले। और दोस्तों आप देख सकते हैं टीम का प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर भी आपको लगभग यही देखने को इस मैच में मिलने वाला है, जिसको मैंने मेंशन किया है।
साकिब नंबर तीन पे खेले थे, साकिब नहीं खेलने वाले तो उनकी जगह फजले महमूद यदि खेलते हैं तो ये नंबर तीन खेलेंगे, या फिर देखते हैं टीम किसको खिलाती है। बहरहाल मेरा अनुमान है कि फजले महमूद को खिलाना चाहिए, क्योंकि लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स साकिब भी थे, लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स वो भी हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों मैं यहाँ पे सिलहट टीम्स की, लेकिन याद दिला दूँ जो मेरा फाइनल टीम होगा, फाइनल अपडेट होगा, आपको हमारे टेलीग्राम पे मिलेगा। टेलीग्राम चैनल पर ऑलरेडी चौबीस हज़ार से ज़्यादा दोस्त जुड़े हुए हैं। यदि आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन तुरंत हमें ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जो सिलहट की टीम है ये भी अपना पहला मैच हार के आ रही। इस टीम के लिए आपको ओपन करते देखेंगे मोहम्मद मिथुन के साथ ओपन करने आएंगे नाजमुल हुसैन संतो। यदि बात करें दोस्तों मिथुन की, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, विकेट कीपिंग भी यही करा रहे हैं, तो ये आपके लिए मस्ट पिक हो जाते हैं। लास्ट गेम भी चालीस रन बनाए, काफ़ी अटैकिंग प्लेयर है। ओवरऑल इस टूर्नामेंट से पहले करीब इनका तेईस का टी ट्वेंटी में बैटिंग और था, जरूर लेके जाइएगा, कीपिंग भी करेंगे। नाजमुल हुसैन संतो उनके साथ ओपन करने आएंगे, ये भी बांग्लादेश के लिए भी खेलते हैं, बढ़िया प्लेयर है। लास्ट गेम में छत्तीस रन बनाए, ओवरऑल टी ट्वेंटी में छब्बीस का एवरेज है। आपकी टीम में ये भी मस्ट पिक हो जाते हैं। एक सौ उनतीस टी ट्वेंटी मैच में इनके नाम अट्ठाईस सौ छियासठ रन थे इस, इस टूर्नामेंट से पहले। तो दोनों ही ओपनर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले, दोनों ही तगड़े प्लेयर हैं। नंबर तीसरा बैटिंग ऑर्डर है जाकिर हसन का, मिलेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में, लेकिन सिर्फ बैटिंग करके देंगे। देखिए टॉप थ्री में से आपको एक को तो छोड़ना पड़ेगा, आप सारे लेके नहीं जा सकते, सकते क्योंकि हैरी टेक्टर तो आपको रखना पड़ेगा, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, तो टॉप फोर में से आपको एक छोड़ना पड़ेगा। देखिए संतो पे जल्दी कोई रिस्क लेगा नहीं, इसको हमें रखना ही पड़ेगा, हैरी टेक्टर को भी हमें रखना पड़ेगा, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं। अब आती है दोस्तों जाकिर हसन और मिथुन में से कोई एक को लेने के बारे, तो मेरा सजेशन रहेगा आप मिथुन को लेके जाए, क्योंकि कीपिंग भी कर रहे हैं। जाकिर आपको सिर्फ बैटिंग से पॉइंट देंगे, बैटिंग से फ्लॉप तो खत्म। भले ही लास्ट गेम में सत्तर रन बनाए, लेकिन इस टूर्नामेंट से पहले इनका सिर्फ सोलह का बैटिंग और था टी ट्वेंटी में, अस्सी गेम में इनके नाम नौ सौ आठ रन थे। तो मैं शायद अपनी टीम में इनको नहीं रखूंगा, क्योंकि भाई टॉप फोर तो नहीं रख सकते ना, बाकी भी प्लेयर रखने हैं, तो एक तो आपको छोड़ना पड़ेगा। अब आपको मिथुन को छोड़ना है कि जाकिर हसन को छोड़ना है, आपका कॉल रहेगा। मेरी टीम में जाकिर हसन शायद नहीं रहेंगे, यासिर अली चौधरी को नहीं लीजिएगा, बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगा। बेन कटिंग ज़्यादा बॉलिंग कराएंगे नहीं, लास्ट गेम में एक ओवर डाला, बैटिंग ऑर्डर भी नीचे रहेगा। इससे अच्छा बेनी हॉल को लेके चाहिए, बेनी हॉल ज़्यादा बॉलिंग करते हैं और जहाँ भी लीग, जिस लीग में खेलते हैं अच्छा खासा बॉलिंग करके जाते हैं। भले ही लास्ट गेम में दो ओवर डाला, लेकिन अच्छे ऑप्शन रहेंगे, आप ट्राई करिए। मशरफे मुर्तज़ा का लास्ट गेम में काफ़ी पिटाई हुई थी और टू पॉइंट थ्री ओवर डाल के एक विकेट निकाला था। नीचे देखेंगे दोस्तों नाजमुल इस्लाम जो कि लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स डालते हैं, तीन ओवर डाल के एक विकेट निकाला। तंजीम साकिब लास्ट गेम में पूरे चार ओवर कराए थे, यंग बॉलर है, बांग्लादेश के लिए भी बीच बीच में कभी कभार मौका मिलता है। लास्ट गेम में चार ओवर डाले, विकेट जरूर रहे, लेकिन अच्छे बॉलर हैं। इस टूर्नामेंट से पहले तेईस गेम में सत्ताईस विकेट इनके नाम थे। रिचर्ड एंगरावा जो कि जिम्बाब्वे से आते हैं, left arm pacer, last game में एक विकेट निकाला, अच्छे बॉलर हैं, यॉर्कर्स बहुत ही अच्छी डालते हैं। डेथ में आपको एंगरावा कंफर्म डालेंगे जिस टीम को पहले बॉलिंग होगा। दूसरा कोई भी हो सकता है, तंजीम साकिब भी हो सकता है, बेनी हॉल भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है। तो दोस्तों इस टीम का प्लेइंग इलेवन आपके सामने है और बैटिंग ऑर्डर भी जाहिर सी बात है आप यही देखने वाले हैं, तो अब देख लीजिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम कुछ बेंच वाले प्लेयर्स के, मैं आपको स्टैट्स दिखा दूं, इनमें से कोई खेला तो आप देख लीजिएगा, नहीं तो मैं स्टैट्स भी टेलीग्राम पे दे दूंगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम इस मैच की टीम की, लेकिन जो भी मेरा फाइनल टीम होगा, फाइनल अपडेट होगा, सब कुछ आपको हमारे मिलेगा टेलीग्राम चैनल पर सबसे पहले, जहाँ पर ऑलरेडी चौबीस हज़ार ज़्यादा दोस्त जुड़े हुए हैं। डिस्क्रिप्शन पहले कमेंट में लिंक है, यदि आपने नहीं ज्वाइन किया था तो आप भी कर लें। आप अपने टेलीग्राम पर हमें सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। जाकर अपने टेलीग्राम पे आप सर्च करिए at the rate realfwp। जब आप सर्च करोगे आपको चैनल मिल जाएगा Fantasy Win Prediction का, चौबीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर होंगे, उसी को आप ज्वाइन करिएगा। बा-, बात करते हैं दोस्तों इस मैच की टीम की।
दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको जो चार ऑप्शन दिख रहे हैं सारे खेलने वाले हैं। अब आपका ऑप्शन में जो आप ट्राई कर सकते हो, मोहम्मद मिथुन आपकी टीम में कंफर्म होने चाहिए, क्योंकि ये तो आपको ओपन कर तो दिखाई देंगे, दूसरा कीपिंग भी यही करा रहे हैं सिलहट के लिए, तो ये आपकी टीम में कंफर्म हो जाते हैं। दूसरे दोस्तों जाकिर हसन ने भी लास्ट गेम में काफ़ी अच्छी इनिंग खेली थी, लेकिन इनका इस टूर्नामेंट से पहले करीब सोलह का यूरोस था। मैं बाकी प्लेयर पे भी फोकस करना चाहता हूँ, तो मेरी टीम में मैं एक ही कीपर लेके जाऊँगा, जाकिर को मैं शायद नहीं ट्राई करूँगा। रोनी तलुकदार सिर्फ बैटिंग करेंगे, नूरुल हसन कीपिंग करेंगे लेकिन मिडल ऑर्डर खेलेंगे। तो हैं तो चारों ठीक ऑप्शन, लेकिन मेरी टीम में एक ही फिट बैठा है, वो है मोहम्मद मिथुन। बात करें दोस्तों बैटिंग सेक्शन की, इसमें तीन प्लेयर लिए हैं। ब्रेंडन किंग आपकी टीम में कंफर्म रहना चाहिए, अच्छे हिटर हैं, वेस्ट इंडीज से आते हैं, भले ही लास्ट गेम भी जीरो पे आउट हुए, इंपॉर्टेंट रहेंगे। हैरी टेक्टर तो बॉलिंग भी करके जा रहे हैं, इसलिए ये भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नाजमुल हुसैन संतो बांग्लादेश की इन कंडीशन से अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं और मस्ट पिक रहेंगे, बढ़िया टेक्निकली सॉलिड बैट्समैन है। अब चौथा प्लेयर दोस्तों बाबर आजम को एनओसी नहीं मिला तो नहीं खेलेंगे, और पाकिस्तान ने इनको एनओसी नहीं दी, काफ़ी सारे प्लेयर को पाकिस्तान ने एनओसी नहीं दी, और पूरन तो वहाँ पे खेल रहे हैं दुबई पे। अब यहाँ पे दोस्तों और कोई उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं, यासिर चौधरी वगैरह एवरेज है। बात करें दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन की, फिर से एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ बता दूँ, साकिब इस मैच में नहीं खेलने वाले, 95% सिलेक्शन है, सबके कैप्टन वाइस कैप्टन है। इस मैच के अभी दो तीन मैच नहीं खेलेंगे, वो सिंगापुर जा चुके हैं अपनी आँख का चेकअप कराने। ये बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़े हैं, आप गूगल में जाके चेक करोगे आपको मिल जाएगा, तो आप देख लीजिए भाई, पता नहीं लोगों ने कितनी सिलेक्शन बढ़ा रखी है, काफ़ी लोगों को पता नहीं है। हसरंगा नहीं खेलेंगे। अब दोस्तों मैंने जो चार ऑलराउंडर लिए हैं ना भी आपकी टीम में कंफर्म होनी चाहिए। उमर जई की वैल्यू बढ़ जाती है, देखिए यदि नहीं खेलेंगे ना साकिब तो उनकी जगह टीम एक एक्स्ट्रा बैटर खिलाएगी, क्योंकि टीम को बैटिंग ऑलरेडी कमज़ोर है। जब उनकी जगह एक्स्ट्रा बैटर खेल जाएगा तो उनके जो ओवर होंगे ना वो नबी, उमर जई, मेहदी हसन, इन सब की वैल्यू बढ़ जाएगी, इनके अच्छे खासे बॉलिंग डालने के चांसेस हो जाएंगे। इसी वजह से मैं इन तीनों को कवर करना चाहता हूँ और इन्हों इन दोनों में से शायद मैं कैप्टन वाइस कैप्टन बना दूँ टॉस के बाद। इसके अलावा दोस्तों चौथा मैंने बेनी हॉल के लिए है, मुझे लग रहा है कटिंग से ज़्यादा ओवर इन्हें डालने चाहिए, लास्ट गेम में दो ही ओवर डाले थे। बॉलिंग सेक्शन से रिचार्ड इंगराब आपकी टीम मस्ट पिक हो जाते हैं। दूसरा दोस्तों मैंने जो प्लेयर लिया है हसन महमूद, ये भी मेरी टीम में कंफर्म रहेंगे, स्पेशली इनका टीम यदि पहले बॉलिंग कराएगा। तीसरा बॉलर मैंने लिया है तंजीम साकिब को, बॉल फर्स्ट में जरूर रखिएगा, सिर्फ पंद्रह परसेंट ही सिलेक्शन है। बात कर लेते हैं दोस्तों हम कैप्टन वाइस कैप्टन और टीम की फाइनल प्रीव्यू की। दोस्तों मेरी टीम के कैप्टन रहने वाले हैं यहाँ से अजमत उमरजई, वाइस कैप्टन दोस्तों मैंने ऐसे कर रखा है मोहम्मद नबी को। अब साकिब अल हसन नहीं खेलने वाले इस मैच में, तो अजमतुल्लाह उमरजई, मोहम्मद नबी दोनों को वैल्यू बढ़ जाती है, क्योंकि उनकी जगह यदि टीम एक एक्स्ट्रा बैटर खिलाती है तो फिर आप अजमतुल्लाह उमरजई से भी आप तीन ओवर के आसपास देखेंगे, नबी फिर चार ओवर पूरे डाल के जाएंगे और मेहदी हसन भी ठीक ठाक ओवर कराएंगे। अब मैं एक बार फिर से याद दिला देता हूँ, जिन भाइयों ने पूरा वीडियो नहीं देखा हो, नहीं सुना हो न्यूज़, तो मैं फिर से याद याद दिला देता हूँ इंपॉर्टेंट अपडेट कि साकिब अल हसन शुरुआत के कुछ मैच नहीं खेलेंगे, खासकर पहला मैच ही खेला तो उसके बाद अब तीन चार मैच मिस करेंगे। उसका कारण क्या है, वो संडे को सिंगापुर जा चुके हैं अपनी आँख का चेकअप कराने के लिए, तो कुछ मैच मिस करने वाले हैं और उनका कुछ आँख में इशू था, वो वर्ल्ड कप से वो इशू चला रहा था, लेकिन अभी उनको टाइम मिला है। तो आप चाहें तो आप गूगल में जाके चेक करिए, बहुत सारे आर्टिकल आपको इस न्यूज़ के मिल जाएंगे। तो साकिब अल हसन इस मैच को नहीं खेलने वाले, इसलिए अभी से मुझे पहले से न्यूज़ पता चल गई तो मैंने उनको हटा दिया, नहीं तो टॉस के बाद हटाना ही पड़ता। तो मैंने उमर को कैप्टन कर दिया, वाइस कैप्टन मैंने नबी को कर दिया। हालांकि कैप्टन वाइस कैप्टन के एक दो अच्छे ऑप्शन और हैं, हैरी टेक्टर को भी आप बना सकते हो। इस टीम के प्लेइंग इलेवन आने के बाद हम नंबर ऑफ बॉलर काउंट करेंगे, यदि इनकी बॉलिंग डालने के चांसेस फिर से बनेंगे तो कैप्टन वाइस कैप्टन के भी एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे। बॉलिंग से बात करें यदि पहले बॉलिंग आती है दोस्तों यहाँ पे सिलहट सिलहट टीम की, तो उनके डेथ बॉलर रिचार्ड इंगराव को आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। इसके अलावा बैटिंग से भी बात करें तो नाजमुल हुसैन संतो भी ठीक ठाक पिक रहेंगे, तो आप इन लोगों को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाइए। लेकिन आफ्टरनून का मैच है, जैसा कि मैंने बोला जो आफ्टरनून के मैचेस हो रहे हैं वहाँ बहुत ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं बन रहा बीपीएल के अंदर, जो शाम के मैचेस हो रहे हैं वहाँ बड़ा स्कोर बन रहा है। तो ये दोपहर का मैच है और इस वजह से मेरी टीम में ऑलराउंडर्स तो बॉलर्स आपको ज़्यादा दिख रहे हैं और मैं ऑलराउंडर में ही कैप्टन वाइस कैप्टन रखूँगा, मैं शायद किसी बैटर को सीबीसी नहीं बनाऊंगा। तो बहरहाल टीम मेरा स्मॉल लीग कहीं रहने वाला है, कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने आपको दे दिए। टॉस के बाद यदि इस टीम में मैं कुछ भी अपडेट करूंगा तो आपको फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तो डी मैच को खेल रहे हैं तो हमारे टेलीग्राम पर जरूर हमें ज्वाइन कर लीजिएगा फाइनल अपडेट और फाइनल टीम्स के लिए। आगे की जो भी न्यूज आती है, जैसे साकिब वाली न्यूज मैंने आपको वीडियो में दे दी, और भी कोई न्यूज आती है सब कुछ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, फाइनल टीम भी वहाँ मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन पहले कमेंट में लिंक है, आपने जुड़ जाना है। चौबीस हज़ार ज़्यादा दोस्तों पहले से जुड़े हुए हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करके जाना, चैनल को यदि आपने नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप का भी लिंक मिल जाएगा, वहाँ भी फॉलो कर लीजिए। बाकी टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करिएगा, यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं टेलीग्राम पे, और वीडियो वॉच करने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।